हम्म, एक बात बताइए फादर, एक बहुत आ, मतलब ये आप भी महसूस करेंगे कि ऐसी कौन सी बात है कि इन्होंने आपको चुना,
हम्म।
आपको पॉइंट आउट किया और आपको टारगेट किया। ऐसा कौन सा खास बात आप में है? क्या ऐसी बात है आप में जिसके कारण आपको अंदेशा है कि उन्होंने मुझे या सरकार मुझे इस ढंग से परेशान कर रही है? बताइए।
इसका जिस जितना मैं महसूस कर रहा हूँ, मुझे रास्ते से हटाने के लिए यही कारण है। दो हज़ार पंद्रह में अचानक एक दिन हम लोग पेपर में देखे कि छः हजार आदिवासी जवान जेलों में बंद हैं jharkhand में से।
हम्म
मुझे तो बहुत बड़ा शौक लगा, ये कैसे छः हजार आदिवासी जवान, और हम लोग जानते हैं उनमें से अधिकतर निर्दोष होंगे इनके, लेकिन न्यूज़पेपर आइटम से ही कार्रवाई कुछ नहीं।
हम्म हम्म
इसलिए हम लोग एक शोध शोध किए हमारे सेंटर से, अठारह डिस्ट्रिक्ट को कवर किए।
हम्म हम्म
हम्म? हाँ, इसके पीछे एक थोड़ा लंबी कहानी है।
हम्म
पहले हम लोग जेल सुपरिंटेंडेंट से छुट्टी मांगे कि हम लोग इस प्रकार का शोध संस्थान है, इस प्रकार हम लोगों को खबर मिली है, हम लोग चिंतित हैं, इसलिए हम लोग हर जेल में जाके ये अंडर ट्रायल प्रिजनर्स जो हैं, विचाराधीन कैदी जो हैं, उनसे मिलना चाहते हैं, सच्चाई पाना चाहते हैं।
हम्म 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 हम्म। विचाराधीन कैदी, हम्म हम्म
छुट्टी मांगे, एकदम
डिनाई कर दिया उन्होंने।
डिनाई किया गया।
परमिशन आपने मांगा, उन्होंने डिनाई कर दिया। ठीक बात है।
दूसरा
आप किस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से गए थे? आपके ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या है?
बगीचा।
बगीचा।
हम्म।
बगीचा ये किस तरह का ऑर्गेनाइजेशन है?
बगीचा एक ट्रेनिंग सेंटर है, एक शोध सेंटर भी है।
शोध सेंटर है। अच्छा, ये रजिस्टर्ड शोध सेंटर है। इसको इसको ऑपरेट करते हैं कौन लोग? आ, आप आप वन ऑफ द मेंबर्स हैं?
मैं उसका मेंबर हूँ और मेरे साथी जैसे सोलोमन है और कुछ साथी भी है जो हम लोग से जुड़े हैं।
अच्छा। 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 अच्छा अच्छा। डिफरेंट सोसाइटी के डिफरेंट सेगमेंट से हैं।
जी जी।
अच्छा।
तब हम लोग एक शोध किए, इसके लिए करने के लिए 2016 में हम लोग नहीं पंद्रह में खबर मिला, सोलह शोध किए तो प्राय छः महीना लगा।
हम्म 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 हम्म। पंद्रह में, सोलह में खबर मिली, सोलह में आप लोगों ने शोध शुरू किया।
हम लोग अठारह जेल, अठारह डिस्ट्रिक्ट को कवर किए।
अच्छा।
हम्म, हम्म, हाँ, वहाँ जाके हाँ, विचाराधीन कैदी जो अभी जमानत में बाहर आए हैं उनसे मिले, क्योंकि बहुत सारे लोग बाहर भी आए हैं, उनसे मिले।
हम्म हम्म विचाराधीन कैदी। हम्म हम्म
हाँ, एक सौ दो ऐसे के व्यक्तियों से मिले।
हम्म हम्म
काफ़ी लंबा चौड़ा एक क्वेश्चनर किए थे।
हम्म।
वो सबको देखने के बाद एकदम अचंभित होने की बातें निकली, निकल कर आए।
निकल कर आई। हम्म हम्म हम्म
एक प्रश्न था, आप गिरफ्तारी होने के पहले क्या ये माओवाद नक्सलवाद के, के साथ कुछ किसी प्रकार का संपर्क था, जुड़ाव था?
हम्म। था। हम्म। ये प्रश्न था एक। हम्म ठीक है।
प्रश्न। दो हजार एक हजार दो एक सौ दो में से सिर्फ तीन स्वीकारे कि उनके पास संपर्क, बाकी सब बोले एकदम नहीं।
हम्म हम्म। संपर्क था। एकदम नहीं।
हम बाजार गए, वहां से हम लोगों को पिकअप किया।
हम्म
मैं शहर जा रहा था, बस से मुझे उठा उठा के ले गया, इस प्रकार की।
हम्म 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 हम्म
इसलिए वो सबको हम लोग पब्लिश किए हैं।
हम्म हम्म।
हम्म?
अच्छा उसको आपने फिर पब्लिश किया। जो भी प्रश्न प्रश्नोत्तर जो आपको मिले उसको आपने फिर पब्लिश किया डिफरेंट न्यूज़पेपर्स में मीडिया में।
हाँ, पब्लिश। हम्म हम्म आ गया।
ठीक है ठीक है।
तब हमने कहा ये काफी नहीं कि आप एक सच्चाई को आ, आ, खोद के निकालते हैं।
हम्म
जब सच्चाई को पहचानते हैं, निकालते, उस पर कार्रवाई करना आपका कर्तव्य है, मानविक कर्तव्य है।
हम्म। कर्तव्य है। हम्म हम्म।
इसलिए मैं jharkhand हाई कोर्ट में एक पीआईएल फाइल किया हूँ jharkhand सरकार के खिलाफ।
अच्छा अच्छा ये कब की बात है?
ये ये तो
सिक्सटीन सेवनटीन।
जनवरी 2018
अच्छा जनवरी 2018 में।
18 जैसे ही हाई कोर्ट हम मेरा पिटिशन को एडमिट किया, सरकार को आदेश दिया, देखो ये बहुत गंभीर बात है, हाँ?
ठीक है ठीक है। एक्सेप्ट किया एडमिट किया। हम्म।
और मैं क्वेश्चनर भी तैयार करके दिया था, हर कैदी के बारे में क्या क्या विवरण हमको चाहिए।
हम्म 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 हम्म।
हुँ? उसके हाथ अटॉर्नी जनरल के हाथ में देके यहाँ है, इसको तुम फिलअप करे, यहाँ कोर्ट में सौंपो।
हम्म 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 हम्म
अभी डेढ़ साल हो रहा है, सरकार पूरा विवरण अब तक नहीं दे रही है।
हम्म हम्म। नहीं दे पाई है नहीं दे रही है।
इधर उधर हम तीन रोज तीन लोगों को इस जेल से रिहा किए हैं, वहाँ के एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन हो रहा है, इस प्रकार का बहाना ही दे रहा था।
हम्म
लेकिन मैं उसमें अटल रहा हूँ, हमको पूरा विवरण चाहिए हर कैदी के बारे में।
हम्म हम्म
और वृंदा ग्रोवर आप जानेंगे, वो मुझे बोले मैं आपका केस का आर्ग्यू करूँगा जब वो आर्ग्यूमेंट स्टेट में आएगा।
हम्म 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 हम्म
तब उन्होंने मुझे एक क्वेश्चनर भी तैयार किया क्या हर कैदी के बारे में क्या क्या, उसको भी हाई कोर्ट में सौंपे, उसको लेके अटॉर्नी जनरल के हाथ में दे दिया, यहाँ है इसको फिलअप करो।
हम्म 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 हम्म। सौंपे। हम्म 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 हम्म।
हुँ?
अब तक नहीं कर रही है सरकार।
अब तक नहीं दिया है।
इसलिए मैं हर सब हर हर बार जब हियरिंग आता है इसी बात में कब दोगे सब विवरण।
हम्म। हम्म हम्म।
इसलिए झारखंड सरकार मुझे रास्ते से हटाना चाहती यही है इस सब के पीछे।
हटाना चाहती है। इस सबके पीछे यही मूल है।
हम्म।
लेकिन इसके पहले भी आप तो आदिवासी हित में बहुत कुछ लिखते रहे हैं एज ए फ्रीलांस राइटर के तौर पर, ऑथर के तौर पर। आ, वो भी असर हो सकता है आपका आपको?
वो भी कुछ हो सकता है लेकिन हम्म
क्योंकि आप तो बहुत एक्टिव हैं, आपके बारे में तो मीडिया वर्ल्ड में लोग जानते हैं, आपका बहुत अच्छा नाम है, लोग बहुत सम्मान करते हैं आपको।
हम्म।
आ, तो क्या वो भी एक कारण आप मानते हैं कि सरकार के खिलाफ जा रही है, जा रहे जा, जाती हैं आपके आलेख?
आप आप तो kislaya जी आप सब जानते हैं ना अभी राइट ऑफ डिसेंट हाँ हाँ असहमत होना हमारा सरकार शासक वर्ग को स्वीकारनीय नहीं है।
हम्म, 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 हम्म।
हम्म? इसलिए ऐसा दिखता है जो कुछ सरकार बोलेगी या करेगी उसे हम सबों को हाथ जोड़ के हाँ हाँ आपके साथ हूँ, साइलेंट में स्वीकार यही।
हम्म, हम्म, हम्म,
और जो कोई आप हो मैं हो या जो भी हो खड़े होके बोलते हैं जो आप करते हैं वो गलत है, झूठ है, तब तो सरकार चुप नहीं रह सकती।
हम्म, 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 नहीं रह सकती है।
ये भी बात है।
हम्म।